मैं हाजीर हूँ आपके सामने एक नए सॉल्ट का रिव्यू करने के लिए सो स्टार्ट करने से पहले उस सॉल्ट का नाम बता देता हूँ एपरिसोन हाइड्रोकलोराइड के साथ इस इकलोफिनेक सस्टेन रिलीज या परसीटामॉल 325 mg टेबलेट का रिव्यू करूँगा आज वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर और सस्क्राइब जरूर करें यह मेरे पास दोनों ही सॉल्ट में मेडिसिन है जो की एक एपरिसोन 50 mg और परसीटामॉल 325 mg के साथ रिलक्सोन प्लस करके ADN का एक ब्रांड है और यह दूसरा जो है यह एपरिसोन हाइड्रोखलोराइड के साथ एकसीटलोफिनक सस्टेन रिलीज में है जिसमें की यह आप देख सकते हैं 150 mg एपरिसोन है और एकसीटलोफिनक 200 mg है जो होता है वह एक एंटिस्पास्मोडिक होता है जो की यूज होता है रिलक्सेशन ओफ इसमूथ मसल्स में और इसका काम होता है इस्टिमिक पेन और हाइपर्टोनियन हाइपर्टोनिया और स्मूथ मसल्स के रिलक्सेशन के लिए यह फोर इथाइल टू मिथाइल और थ्री प्रॉपिटोन नेट का एक सल्यूशन होता है जो की यूज होता है एज एन एंटी स्पास्टिक पेन रिलीवर और इसमें परसीटामॉल जो यूज होता है वह यूज होता है मसल्स को रिलक्स करने के लिए और यह कॉंबिनेशन जो होता है वह रिलक्स करता है मसल्स को और पेन के सिम्टम्स को खतम करता है इसी के साथ ये एक एसे क्लोफिनेक के साथ भी आता है जिसमें सेम यहीं चीजें होती है बट डोज का डिफरेंस होता है एसे क्लोफिनेक के साथ एप्रिसोन की डोज बढ़ जाती है जो की 150 mg तक हो जाती है और परसीटमॉल के साथ इसकी डोज 50 mg और परसीटमॉल 325 mg होती है जबकि इसमें जो होता है वो 150 mg एप्रिसोन हो जाता है 200 mg के करीब एसे क्लोफिनेक हो जाता है यह एक मसल रिलेक्सेंट होता है यह यूज होता है हर तरह के मसल स्ट्रेच में इसके कॉमन साइड इफेक्स भी हो सकते हैं जैसे की नौजिया है वोमेटिंग है हर्ट बर्न है और स्टमक पेन है कभी कभी लॉस ऑफ एपेटाइट मतलब की भूक नहीं लगना डाइरिया के कंडिशन और चक्कर कभी कभी आना वीकनेस मैसू यह सब इसके कमन साइड एफेक्स हो सकते हैं इसका प्रयोग बीन डॉक्टर की सला के ना करें क्योंकि यह एक NSAID है जो बीन डॉक्टर की सला के नहीं यूज करना चाहिए इसका यूज ज्यादा तर नियुरोपेथिक पेंस में होता है